हलो एवरिवन आज आपके साथ कुछ ऐसा शेयर करेंगे जो आप लोगों के पास भी पहले से ही मौझूद है आपको ध्यान होगा मैंने एक बॉटल कट कर आई थी और इस बॉटल का लोवर पार्ट आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि कैसे उसमें हम क्या कर सकते हैं तो इसके साथ में आपको धिहान होगा पहले कि मैंने इसके तीन पार्ट कराया थे, बड़ी सी बॉटल थी, इसके मैंने तीन पार्ट कराया थे, सपोस्स आप कोई भी बॉटल ले सकते हैं, मेरे पास इस समय नहीं है, बट ये बॉटल है मेरे पास, तो आप इस तरह की आपके साथ मैं शेयर करूगी तो आज बारी है बॉटम की बॉटम मैंने सीजर से कट कर लिया था अब इसके एजिस बहुत शाप होते हैं तो शाप एजिस को कैसे स्मूथ करें तो उसके लिए मैंने आज यहाँ पे घर में सभी के पास है प्रेस तो मैंने प्रेस लिए हुई है तो आज हम कपड़े प्रेस नहीं करेंगे हम बॉटल को हलका सा जस्ट यह देखिए जस्ट इसमें आपने टर्न किया यह आपको शोग हो रहा होगा फोकस प्रॉपर है मैं फोकस देखती हूँ तो यह जस्ट आप आपने जस्ट प्रेस रखी बॉटल का लिया एंड यह बॉटल आपको शोग हो रही होगी पपर एजस देखिए कितने शाप है शाप एजस के साथ में हम घर में नहीं रख सकते हैं बिकाज कई बार खुद को चोट लग सकती है इसके लिए सिंपली यह देखिए यह मैंने बॉटल ली बॉटल और प्रेस आपने बस लिया और इसको जस्ट ऐसे गुमा दिया राउंड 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 गरम प्रेस होगी तो यह देखिए कितना स्मूथ हो गया है और यह बिलकुल आपका यह देखिए अंदर जो एजेस हैं इसके वो अंदर से ले गए हैं तो कोई भी इसमें लिकत नहीं है मैं प्रस अटा देती हूं, स्विच ओफ कल देती हूं प्रस का तो एजेस स्मूध करना कितना हासान है बिल्कुल भी डिफिकल्टी नहीं है अब इसके बाद मैं इसमें बहुत जल्दी से जो चीजें रेडी हो जाएंगी आज हम आपके साथ वो शेर करते हैं अगें ये मैं इधर से रखती हूं कुछ सफेस जरूर ले लीजेगा जिससे की बहुत इजी गई हो जाता है और उसके बाद ग्लू लीजे हाँ आप इसको हैंडी कर सकते हैं ग्लू के साथ में आपने इसको पूरे में आपको ग्लू लगाना है और बहुत जल्दी ग्लू लगाना है क्योंकि ग्लू गिरने लगता है तो इसको गिरने से पहले ही हमें ये ग्लू पूरा अच्छे से इसको लगा देना है कितने अच्छे से ये glue लगेगा उतना ही हमारे लिए लिखोगा ये base में सब जगे मैंने बहुत अच्छे से इसको लगा लिया है लगाने के बाद अगर आपको लग रहा है कहीं पे रह गया है तो आप इसको वापस से लगा लिजिए विल्कुल भी रहना नहीं चाहिए स्कित बाद ये है sand river river sand स्वई river sand या morang morang भी सब लोग जानते होंगे जब हम लोग घर वगरा बन वाते हैं तो इसमें ये बहुत यूज आती है simply आपको इसको थोड़ा सक काम है जिसमें से गंदगी होती है बड़ पीस आपका बहुत classy ready हो जाएगा इसका तो I think material आपको कहीं भी purchase करने की भी जरूरत नहीं है because ये बहुत आराम से मिल जाता है इसमें बिल्कुल भी और ये जो आपको voidness इसमें show हो रही है ये जैसे ही आपका ये dry होगा ये जो glue है वो transparent हो जाएगा तो blue जब आपका transparent हो जाएगा और ये आपका piece dry हो जाएगा फिर ये आपका बहुत ही classy piece ready हो जाएगा just ये आपका मतलब mud work बोलेंगे जिसको उस तरह का work ये ready हो जाएगा ये देखिए हमारा जो planter हमने बनाया था bottle के base part से वो हमारा ready हो गया है अब ये जब इसको भी dry time अच्छा से चाहिए overnight इसको proper rest चाहिए तो इसको अब आप जब ये देखिएगा अच्छे से हो गया है तो extra जो है वो remove कर लिजएगा और मैंने इसलिए टोकरी से इसको नहीं निकाला था आपको इसमें coloring करनी है तो ये मैं इसमें coloring आपको show करती हूँ आप simply ऐसे भी रख सकते हैं अगर आपको color करना है तो आप color करके भी इसको रख सकते हैं color आप acrylic color use करेंगे इसमें या किसी design में अगर आप इसको बनाना चाह रहे हैं तो किसी design में भी आप इसको बना सकते हैं और पूरा अगर आप color करना चाहरें तो आप पूरा भी इसको color कर सकते हैं पूरा color करने से benefit यह रहेगा यह actual में कोई guess नहीं कर पाएगा इसको कि यह बना कैसे है यह देखिए कितना difference इसमें आ गया है यह इधर से और यह इधर से तो यह बस मैं पूरा complete कर लेती हूँ एक चीज का ध्यान रखीगा यह हम planter भी आप इसको use कर सकते हैं as a pen stand भी use कर सकते हैं and kitchen में भी आप इसको spoon stand के तौर पे use कर सकते हैं बड़ जब आप इसमें अगर कोई plant लगाना चाहरें as a planter इसको use करना चाहरें तो आप इसमें इसके bottom में आपको hole करना रहेगा तो bottom में hole करने के लिए आपको starting में ही जब आप bottle cut करते हैं उसी समय आपको bottom में hole करना रहेगा इसके बाद इसको थोड़ी दर wait कीजिए यह dry जैसे ही होता है after drying इसमें colors हलका सा आप इसमें कई सारे options से आपके पास आप polka dot रख सकते हैं अगर आपको polka dot नहीं रखना है तो आप simply shimmery color इसमें just touch up दे सकते हैं या फिर plain आप इसको solid smell भी रख सकते हैं solids में कई सारी आपने bottles का bottom cut किया और एक साथ में रख लिया आप इसमें face भी बना सकते हैं किस तरह से use करना चाहर हैं यह आपकी choice है आपका अपना जहर है आप अपने हिसाब से अपने घर को कैसे decorate कर सकते हैं मैंने just base आपको बताया color करके show किया इसमें polka dot देना है आप polka dot दे सकते हैं अगर आपको नहीं देना है तो आप just shimmery effect भी दे सकते हैं एक मैं छोटी सी चीज आपके साथ share करूँगी क्योंकि मुझे colors वैसे भी बहुत पसंद है यह मैंने brush में color लिया color लेने के बाद यह just अच्छे से color है just आप इसमें यह देखिए यह आपको show हो रहा होगा I think बहुत better way में yes यह आपने brush लिया brush में color yellow लिया combination मैं just आपके साथ share कर रही हूँ यह आपको brush होगे and यह आपने नीचे इसको just strokes यह देखिए और यह simply brush में और यह simply brush में और यह simple stroke आपको strokes देने है कुछ भी इसमें extra नहीं करना है यह देखिए simple stroke देने है तो यह आपका shading effect अपने आप इसमें create हो जाएगा yellow color भी prompt होके नहीं आ रहा है और यह देखिए designer यह हो गया आपका plain आपका यह हो गया polka dot रखना है तो polka dot भी आप brush से रख सकते है polka dot means simply circular dots solid में रखिएगा बहुत प्यारे लगते है baby pink हो गया pale blue हो गया light green color हो गया lemon yellow हो गया magenta color सारे ही colors बहुत प्यारे लगते है तो please आप लोग इसको try कीजेगा I hope आप लोग को यह DIY बहुत पसंद आया होगा okay then फिर मिलते हैं next DIY के साथ till then bye bye yeah yeah yeah